नाम है मंगल, नाम तो आपने सुना ही होगा, मंगल नाम है, लेकिन ये अमंगल कब कर बैठता है? यदि किसी जन्म पत्रिका में एक, चार, सात, आठ या बारहवें भाव में विराजमान हो तो ऐसा स्त्री या पुरुष हम उसको कहते हैं कि ये मंगली है। और ये क्या करता है आप जानते हैं? ये विवाह में देरी करवाता ही करवाता है, और यदि विवाह करवा भी दे तो ये दाम्पत्य जीवन में जहर घोलने का कार्य करता है, तलाक तक की नौबत ये लेकर के आ जाता है। क्या किया जाए अब इस दोष का? साथियों, यदि आप भी इस दोष से पीड़ित हैं तो एक बहुत ही सटीक और सही समय आ रहा है, और वो समय है मंगला गौरी का। जी हां, तेईस जुलाई दो हज़ार चौबीस की हम बात कर रहे हैं। इस दोष की समाप्ति का इससे अच्छा मौका अगले एक वर्ष तक आपको नहीं मिलने वाला है। तो यदि आप भी इस स्रोत का पाठ अपने निमित्त कराना चाहते हैं, विवाह करना चाहते हैं, दाम्पत्य जीवन में रस घोलना चाहते हैं, तो इस विलक्षण अनुष्ठान में आपको अवश्य भाग लेना चाहिए, क्योंकि यह मंगल दोष निवारण का ब्रह्मास्त्र है।
ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।
पंच मकारों में एक Matsaya अर्थात मछली का भी उल्लेख मिलता है। तो क्या जैसे शराब, जैसे मांस, उसी प्रकार से Matsaya का भी प्रत्यक्ष प्रयोग करना है या उन्हीं की तरह अप्रत्यक्ष प्रयोग करना है? आखिर क्या है इसकी सच्चाई? साथियों, पंच मकारों में से आज Matsaya अर्थात मछली, अंग्रेजी में जिसको फिश कहते हैं, उसके बारे में चर्चा और उसी का ये प्रश्न है।
तो वापस वही बात है कि लोक जीवन में, हमारे सामाजिक जीवन में, घर परिवार में हम देखते हैं कि शराब पीना भी बुरा माना गया है, मांस खाना भी बुरा माना गया है और मछली खाना मांस का ही एक दूसरा रूप है, वो भी बुरा माना गया है, क्योंकि इनसे तामसिक तत्व जागृत होते हैं और व्यक्ति उसमें अपराध कर बैठता है, कुकृत्य कर बैठता है। तो क्यों तंत्र शास्त्र में इनको अच्छा माना गया है? शराब पर भी हम चर्चा कर चुके हैं, मांस पर भी चर्चा कर चुके हैं। आज प्रश्न है मत्स्य का, मछली का। तो साथियों, जैसा कि पहले भी बताया, नवीन दर्शकों को हम बताते चलें कि तंत्र शास्त्र में कुछ बातें, कुछ श्रुतियां, कुछ मंत्र सांकेतिक रूप से लिखे गए हैं। वो द्विअर्थी हैं, दो उसके अर्थ हैं। और हम मनुष्य जो हैं <clears throat> बहुत माहिर हैं इस बात में कि हम अपने मतलब की चीज ले लें, अपने मतलब का अर्थ निकाल लें। तो हर एक चीज का तंत्र में सब्स्टिट्यूट भी दिया गया है। तंत्र में जो वामाचार है उसमें उसका प्रत्यक्ष प्रयोग भी होता है, लेकिन बहुत उच्च स्तर की साधना पर। शराब है तो ओरिजिनल एग्जैक्टली शराब ही आएगी, मांस है तो वो एग्जैक्टली ही होगा, मत्स्य है तो एग्जैक्टली ही होगा, मैथुन एग्जैक्ट। लेकिन यहां पर जो नव प्रवेशित लोग हैं, साधना के क्रम में हैं, जिनका तंत्र से कोई लेना देना नहीं है, गृहस्थ हैं, उनके लिए इस प्रकार की ये एग्जैक्ट करना मना ही है। तो मत्स्य के कुछ अनुकल्प, अनुकल्प मतलब सब्स्टिट्यूट बताए गए हैं। मत्स्य के क्या क्या सब्स्टिट्यूट बताए गए हैं, जैसे कि बैंगन है, मूली है, या लाल रंग के दूसरे जो कंद मूल हैं उसको मत्स्य का सब्स्टिट्यूट बताया गया है। और मत्स्य शब्द जो है अपने आप में इसके बड़े गहरे अर्थ है। सृष्टि में भी, जहां वैज्ञानिक भी ये मानते हैं कि इस धरती पर सबसे पहले मैरीन लाइफ शुरू हुई थी, अर्थात समुद्र में ही जीवन पैदा हुआ था। और हमारे पुराण तो खास तौर पर मत्स्य पुराण इसी बात से भरा हुआ है। सृष्टि की रचना का उसमें विशद उल्लेख है कि किस प्रकार से प्राण जो है वो उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव के बीच में भ्रमण कर रहा है विषुवत रेखा के मार्फत। साथियों, इसके अर्थ पर चर्चा करेंगे तो जो मत्स्य शब्द है, मत और स्य, ये कहीं ना कहीं इंगित करता है ममत्व की भावना को। किसके प्रति? अपनत्व की। मम अर्थात मैं स्वयं, तो ममत्व की भावना अर्थात स्वयं से जो तादात्म्य करता है। और हम साधना में क्या करते हैं, हमारे ही शरीर को साधने का प्रयत्न करते हैं। जो सम स्थिति है, मतलब आपको आपके बाहर जो दुनिया है उसमें क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है कोई मतलब नहीं है। ना तो बाहर की कोई चीज आपको सुख दे सकती है, ना बाहर की कोई चीज आपको दुख दे सकती है। आप सम स्थिति में हो। भगवान कृष्ण ने गीता में इसमें बड़ी सुंदर स्थित प्रज्ञ वाला कॉन्सेप्ट वो लेकर के आए हैं। यहां पर तंत्र तत्व प्रकाश का एक जो श्रुति, एक श्लोक है, वो जरूर यहां पर मैं उसका उल्लेख करना पसंद करूंगा। उसका जो अर्थ है उससे ये थोड़ा सा और सरल हो जाएगा। अहंकारो दंभो यद्यपि शुनता मत्सर द्वीप षडेतान्मीनान वय विषय हर जालेन विधृतान पचन सद्विदाग्नो नियमित कृतिर्धीवर कृति सदा खादेत सर्वान्न च जलचराणाशु पिशितुम। ये मंत्र हमें क्या कहता है कि अहंकार, दंभ, मद, पशुत्व, मत्सर, द्वेष, ये छह प्रकार की मछलियां हैं। इन्हें अपने जाल में पकड़ो और सदविद्या की अग्नि में पकाकर इनका नाश करो। ये इन मछलियों का उल्लेख है। ये यहां पर प्रत्यक्ष रूप से किसी मछली का उल्लेख नहीं है। इसको और थोड़ा गहराई से और सरलता से हम समझने का प्रयास करते हैं एक मंत्र के द्वारा। गंगा यमुनोर मध्ये मत्स्यो दो चरत सदा त्यो मत्स्यो भक्ष्येद यस्तु स भवेन मत्स्य साधक। अब सीधे तौर पर यदि इस मंत्र को जाओगे आप समझने के लिए, तो इसमें कहा गया है कि गंगा और यमुना में उनके बीच में दो मछलियां सदा तैर रही हैं, उनका भक्षण करो। यहां गंगा और यमुना कोई नदी नहीं है, वो यहां पर संकेत स्वरूप है। जो हमारा स्वर शास्त्र है, जो कुंडलिनी शास्त्र है, आपने उसमें जरूर पढ़ा होगा, एडा और पिंगला, लेफ्ट और जो राइट है, ये एडा और पिंगला जो श्वास चल रही है, एडा और पिंगला को यहां यमुना और गंगा कहा गया है। और इसमें दो मछलियां, दो मछलियां कुछ और नहीं, श्वास और प्रश्वास है। जो आप श्वास ले रहे हैं, छोड़ रहे हैं, यही मछलियां हैं। इनका जो भक्षण करेगा, कैसे करेगा? प्राणायाम के द्वारा, कुंभक के द्वारा इनको वो आत्मसात कर लेगा। और आत्मसात करके जब भी वो कोई भी साधना है, ये बड़ा बेसिक सा उसमें आपको प्राणायाम सिखाया जाता है, आपको श्वास पर प्रश्वास पर कैसे नियंत्रण रखना है कुंभक के माध्यम से वो सिखाया जाता है। तो यहां पर सारी बातें प्रतीकात्मक है।
लेकिन फिर वही बात, उच्च वामाचारी तंत्र में जिन्होंने अपने आप के शरीर को तपा करके इतना कठोर कर लिया है कि उनको शराब से कोई फर्क नहीं पड़ता, उनको मैथुन से कोई फर्क नहीं पड़ता, उनको मांस से कोई फर्क नहीं पड़ता, तामसिक प्रवृत्तियां ना तो जागती हैं ना सुषुप्त होती हैं, उनके लिए ये सारी चीजें प्रत्यक्ष रूप से है, बाकी के लिए नहीं। बाकी के लिए सांकेतिक रूप से ही उसका प्रयोग होता है। तो पंच मकारों में ये तीसरा था, आगे भी ये चर्चा हमारी जारी रहेगी। आज के लिए केवल इतना ही। आप सभी स्वस्थ, समृद्ध और शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करें। नमस्कार।